हेलो दोस्तों, welcome once again in your own YouTube channel. और आज हम बात करेंगे difference between exotoxin and endotoxin. Endotoxin और Exotoxin ये है पार्ट माइक्रोबायोलॉजी का। और ये डायग्राम आपके सामने बैक्टीरिया जो रिलीज कर रहा है Exotoxin, ये पार्ट है Endotoxin का। टॉक्सिन्स क्या होते हैं? ये वो सब्सटेंसेस हैं जो टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। दो तरीके के होते हैं, Exotoxin और Endotoxin. अब देखते हैं डिफरेंस। देखिए, पहले हम बात करेंगे इनके स्ट्रक्चर की, स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो एक तो ये डायग्राम आपके सामने Exotoxin, एक्सो का मतलब होता है बाहर, तो नाम से पता लग रहा है कि ये वो पदार्थ हैं, ये वो सब्सटेंसेस हैं जो बैक्टीरिया बाहर निकाल रहा है। एक्सो, एक्सो का मतलब बाहर है और बाहर निकाल कर अपनी टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। ये ये डायग्राम है, ये डायग्राम है Endotoxin का। एंडो का मतलब अंदर। तो अब जो Endotoxin है इसका ये पूरा स्ट्रक्चर है, इसमें क्या-क्या पार्ट है। ये वाला पार्ट है, ये होता है ओ एंटीजन। ये वाला पार्ट कहलाता है कोर पॉलीसैकेराइड जो आपके सामने दिख रहा है। और ये तीसरा पार्ट है, ये होता है लिपिड ए साथ में फैटी एसिड्स। तो तीन कंपोनेंट का बना हुआ होता है Endotoxin. और Exotoxin ये प्रोटीन्स होते हैं, मतलब पॉलीपेप्टाइड है, ये एमिनो एसिड का बना हुआ। अब हम देखेंगे डिटेल्स। ये दिमाग में अगर आपके हैं तो आप काफी डिफरेंसेस यहीं से बता सकते हो। Let us start. अगर डेफिनेशन की बात करें तो Exotoxin क्या होते हैं, अभी आपने डायग्राम देखा था कि these are the proteins produced by bacteria. क्यों? Because they may be a part of growth and metabolism. Bacteria का मेटाबॉलिज्म के समय प्रोड्यूस होते हैं या उनकी ग्रोथ के समय प्रोड्यूस होते हैं, कौन? Exotoxin. लेकिन Endotoxin क्या है, अभी हमने देखा लिपिड पार्ट ऑफ लिपोपॉलीसैकेराइड। ये लिपोपॉलीसैकेराइड का लिपिड पार्ट है जो हमने देखा, जिसको शॉर्ट में एलपीएस बोलते हैं। और ये कहाँ होता है? It is part of outer membrane. Outer membrane हमने देखा था थोड़ी देर पहले कि जो Endotoxin है वो बैक्टीरिया के साथ ही चिपका हुआ है, तो ये पार्ट है आउटर मेम्ब्रेन का। दूसरी बात करते हैं कौन सा बैक्टीरिया प्रोड्यूस करता है। तो exotoxins are produced mostly by gram positive bacteria and gram negative bacteria, लेकिन मोस्टली ग्राम पॉजिटिव। एंडो की बात करें तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया ही प्रोड्यूस करते हैं। एग्जाम्पल्स ऑफ बैक्टीरिया जो प्रोड्यूस करते हैं, नेक्स्ट डिफरेंस, कौन से बैक्टीरिया का एग्जाम्पल्स, जैसे Clostridium tetani, Staphylococcus aureus, Streptococcus pyogenes. ऐसे ही Endotoxin प्रोड्यूस करने वाले बैक्टीरिया का एग्जाम्पल है E coli, Salmonella typhi and Vibrio cholera या कोलरी। बात करते हैं स्ट्रक्चर की।
अगर Exotoxin की बात करें तो ये वो है जो रिलीज होता है बैक्टीरिया से। It is made up of two sub units, इसके दो सब यूनिट होती हैं, ए और बी। ए का काम होता है catalytic activity and B is responsible for binding with the receptor. कहीं पर जाकर बाइंड होगा तो उसमें किसकी हेल्प मिलती है, बी की मदद से होता है ये। लेकिन Endotoxin की बात करें तो ये स्ट्रक्चर अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था, तीन पार्ट होते हैं, ओ, कोर ओलिगोसैकेराइड और लिपिड है। पांचवी बात करते हैं कि कौन सीक्रेट करता है, कब करता है। तो सीक्रेट करता है live bacteria that secretes out toxin in the surrounding. हमने देखा था अभी डायग्राम के अंदर ये जो बैक्टीरिया जिंदा है वही सीक्रेट करता है, बाहर की तरफ निकालता है, इसीलिए इसका नाम एक्सो है। लेकिन अगर एंडो की बात करें तो लाइज्ड सेल, जो सेल नष्ट हो जाता है, खत्म हो जाता है, उसको बोलते हैं lyse cell. Endotoxin secreted only after the death of bacteria, क्योंकि Endotoxin एक पार्ट होता है बैक्टीरियल मेम्ब्रेन का, उसका एक स्ट्रक्चर है, तो जब बैक्टीरिया मरता है उसके बाद ही ये रिलीज होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट डिफरेंस। अब बात करेंगे next difference, effect of heat. Heat क्या क्या इफेक्ट होता है। हीट लेबाइल, इस टेम्परेचर पे भी ये खत्म हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि प्रोटीन होते हैं। प्रोटीन क्या है, हीट सेंड नहीं कर सकते, हीट सेंड नहीं कर सकते हैं, इसलिए इनका नाम है हीट लेबाइल, मतलब हीट सेंसिटिव। लेकिन Endotoxin ये क्या है, हीट स्टेबल है, मतलब 250 डिग्री सेल्सियस भी ये सह लेंगे। नेक्स्ट चीज आती है effect of boiling. Denatured on boiling, हम जानते हैं कि प्रोटीन पर इफेक्ट होता है हीट का, तो इनका डीनेचुरेशन हो जाएगा क्योंकि प्रोटीन ही तो है, तो डीनेचर्ड हो जाएँगे बॉइलिंग पर। लेकिन endotoxin they are not denatured on boiling, boiling पर भी डीनेचुरेशन नहीं होगा क्योंकि प्रोटीन वो है ही नहीं। नेक्स्ट बात आती है क्या उनको फिल्टर कर सकते हैं क्या, तो फिल्ट्रेशन, Exotoxins are filterable, इनको फिल्टर कर सकते हैं, लेकिन endotoxin they can not be filtered, भैया तो बैक्टीरिया के साथ जुड़े हुए हैं। नाइन्थ डिफरेंस आता है इम्यूनोजेनिसिटी, कि आपकी इम्यूनिटी इससे स्टिमुलेट होती है कि नहीं होती। तो Exotoxins are highly immunogenic, फटाफट बॉडी का रेस्पॉन्स आएगा, लेकिन Endotoxin क्या है, they are weakly immunogenic. अगला डिफरेंस है फीवर इंडक्शन। Endotoxin से फीवर इंडक्शन होगा नहीं होगा, लेकिन सॉरी Exotoxin से फीवर इंडक्शन होगा नहीं होगा, लेकिन Endotoxin से होगा। नेक्स्ट डिफरेंस टॉक्सिसिटी की बात करें तो Exotoxin is highly toxic, बहुत ज्यादा टॉक्सिक है। फेटल इन माइक्रोग्राम क्वांटिटी, मतलब माइक्रोग्राम क्वांटिटी में भी ये घातक है, इंसान की मौत हो सकती है। लेकिन endotoxin they are less toxic.
बात करते हैं पोटेंसी की। हम जानते हैं दवा के बारे में कि जो दवा जितनी कम मात्रा में एक्टिव होती है वो उतनी पोटेंट होती है। तो यहाँ पर हमने देखा माइक्रोग्राम क्वांटिटी में भी ये तो फेटल है, इसका मतलब exotoxins are highly potent, they have high potency, लेकिन endotoxin they are low potent या दे हैव लेस पोटेंसी या लो पोटेंसी। बात करते हैं न्यूट्रलाइजेशन की। तो जब ये रिलीज होते हैं तो क्या उनको न्यूट्रलाइज किया जा सकता है क्या? They can be neutralize by antibodies. आपकी बॉडी के अंदर जो एंटीबॉडीज है या बाहर से आप दोगे उनको न्यूट्रलाइज कर सकते हैं, लेकिन endotoxins they can not be neutralize by the antibodies. अगला डिफरेंस, हाउ टू डिटेक्ट, कैसे पता करें? तो exotoxins are neutralize by neutralization reaction, precipitation reaction और और भी हैं, लेकिन endotoxin they are detected by, by Limulus lysate assay. ये हम पढ़ चुके हैं पेरेंटल्स के अंदर भी, ये आप देखोगे पेरेंटल्स के अंदर भी लाल टेस्ट होता है लिमुलस एम्यूसाइट लाइसेट। जब पेरेंटल की टेस्टिंग होती है पायरोजन टेस्टिंग में, तो वो यही प्रिंसिपल, यही सिद्धांत काम आता है कि पायरोजन है या नहीं है। और पायरोजन होता क्या है? पायरोजन इसी का पार्ट होता है Endotoxin का। देखते हैं नेक्स्ट डिफरेंस। बात करते हैं हम toxoids preparation. Toxoids actually immunological preparation होती है जो आपकी बॉडी की इम्यूनिटी प्रोवाइड करती हैं। तो हम बात करें एक्सोटॉक्सिन्स की, तो इनसे टॉक्सॉइड्स बन सकते हैं, मतलब possible toxoid preparation is possible with exotoxin. जैसे टिटनस एक्सोटॉक्सॉइड बनाया जाता है फॉर्मलिन ट्रीटमेंट के साथ, लेकिन Endotoxin का टॉक्सॉइड प्रिपरेशन नहीं बना सकते, not possible. Next difference, examples of disease cause. कौन सी कौन सी बीमारी है, एक तो एग्जांपल हम देखते हैं, जैसे टेटनस एंड Exotoxin से होता है, जैसे डिप्थीरिया, जैसे बॉटुलिज्म। ये सारी बीमारियाँ किससे होती हैं? ये जो बैक्टीरिया है, इस बैक्टीरिया से ये जो है टॉक्सिन्स है, ये टॉक्सिन रिलीज होंगे एटमॉस्फेयर में, सराउंडिंग में, और ये इनसी वजह से बीमारी पैदा होगी। लेकिन Endotoxin की बात करें तो जैसे एग्जांपल है सेप्सिस, ये बैक्टीरिया मरेगा, मरने के बाद ये वाला जो पार्ट है ये रिलीज होगा और इसकी वजह से इफेक्ट आएगा। तो दोस्तों ये है differences between exotoxin and endotoxin. अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप लाइक कीजिए, लाइक के साथ आप कमेंट जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी नया वीडियो रिलीज हो आपके पास इंफॉर्मेशन पहुंच सके। Thank you, best of luck, keep in touch.